भारत के सबसे सम्मानिय उद्योग जगत के नेतृत्व करने वाले स्रिमान रतन ताटा जी और इस सदी के महानायक स्रिमान अमिताप बच्चन जी आईए उन्होंना सक्रिय योगदान है उनकी बाते हमें कुछ सीख दे सकती हैं मैं अमिताप जी से निमेंतरन देता हूं आई आप भी हमें कुछ संदेश दीजिए अधरनी प्रधान मंतरी जी सबसे पहले पराम करता हूं आपको और धनिवाद देना चाहूंगा कि आपने आज हमें यहां इस बहुत ही महत्वपून उद्सपे आमंतरित किया चार वर्ष पहले आपने देश का परचे करवाया इस अभियान से और तब से अपने आपको एक देश का नागरिक समझ कर मुझे लगा कि यह मेरा करतव यह है कि मैं इस अभियान के साथ जुरूं और जो कुछ भी एक व्यक्तिक तोर पे हो सके उसे करने का प्रयतन करूपत लकिन मेरा ऐसा मानना है कि देखिए अगर वो मेरी शकल और आवाज से प्रचार करवा रहे हैं तो इतना ही काफी नहीं है व्यक्तिकत रूप से भी जोड़ना चाहिए इसलिए कई एक ऐसी जगों पर हमने जा करके स्वैम काम किया उदारन के रूप में मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहां मुंबई में एक वरसोवा बीच है जिसे जब मैं वहां पहुंचा तो देख करके आश्चर चकित हो गया क्योंकि बीच तो दिखी नहीं रही थी केवल वहां पर कूड़ा था और कुछ नहीं जो कुछ भी इनसान समुद्र के अंदर फेक रहा था वही समुद्र वापस जमीन को दे रहा था वहां पर जाकर के हमने स्वैम काम किया मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह एक एक व्यक्त की भावना थी उसने एक दिन सुबह उटकर के कहा कि मैं इस बीच को साफ रखना चाहता हूँ और वो काम करना उसने शुरू किया और साथ- अफसर मिला तो जितना भी कूड़ा था वो रेत के नीचे दबा हुआ है और उसे निकालने में इन लोगों को अपने हाथ से रेत को खोदना पड़ता है और वहां से अंदर जितनी गंदगी उसे निकालना पड़ता है मैंने उनसे पूछा कि इसका कोई उपाय बताईए कह हम चाहते हैं कि यहां हमारे लिए कोई एक जमीन खोदने वाली मशीन लग जाए तो मैंने अपनी और से व्यक्तिकत तोर से उनको एक मशीन खरीद करके दी पिर उनने कहा कि एक हमें ट्रैक्टर भी चाहिए क्योंकि जितना कूडा मलबा निकलता है उसको उस ट्रैक्टर मे लाद के हम कहीं और भेज देते हैं जो गार्बिश डंब होता है शहर का वहाँ जाता है वो भी हमने उनको दिया साथ साथ मुझे लगा कि टेलिविजन जो की एक बहुत ही ससक्स माद्धिम है उसके द्वारा एंडी टीवी के द्वारा एक प्रती वर्ष हम एक टेलिधॉन करते हैं बारा घंटों तक का बिना रुके बारा घंटे हम स्वच्चता की चर्चा करते हैं देश के अलग-अलग कोनों से बात करते हैं जहां कि प्रदेश के मुखे मंत्री हैं स्कूल्स हैं कॉलेजिस हैं संस्ताय हैं जो की स्वच्चता की और काम कर रही हैं उनसे बात कर किया जो कि एक बस चली तक्रीबन साड़ह तीन सो गाओं में और बच्चों को शिक्षित किया गया उसके माद्धिम से कि कैसे सवचिता को रखना चाहिए पिर अगरे वर्ष हमने सवचिता की बाटशाला खोली यहां स्कूल में जा करके हमने जो विद्यारती थे स्कूल से उ उन से कहा किस तरह हाईजीन और सैनिटेशन के बारे में आपको अवगत कराया जाएगा फिर मेरा जिसा मानना था अधनी प्रधान मंत्री जी कि यदि प्रतियक व्यक्ति जहां भी रहता है अगर अपने इर्द गिर्द की दस गज गमीन को वो साफ सुतरा रखे तो जो और इस से इसका प्रचार हुआ और थोड़ा बहुत इसका उपयोग भी हो रहा है फिर पछले साल और आगे वर्षों में भी हमने क्लीन अथान किया जहां कि हमारे महाराश के मुख्यमंत्री शीफ अटनविश जी और मैंने मिल करके हस्पतालों में गए जे जे हस्पताल मे गए वहां स्वैम जाडू चलाया जितना भी कूला करकरता उसे इकटा किया और फिर हमने देखा कि जितनी भी कोपरेटिव हाउजिंग सोसाइटीज है वो अपना कच्रा जो है बाहर नहीं फेक रही है अपने ही सोसाइटी के अंदर उन्होंने एक तालाब बनाया है जहां है तो इस तरह से हमारा काम चल रहा है आगे भी जैसा आपका आदेश होगा और जैसे हम अपने व्यक्ति के तोर से समझ पाएंगे इसको आगे बढ़ाते रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमिताब जी आपका युगदान तो मैं उन दिनों से देख रहा हूं जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था आज पुझ्य बाबु जी तो नहीं रहे नहीं पुझ्य माता जी रही लेकिन जहां भी है वहां आपके इस युगदान को देखकर उनको असीम आनंद होता होगा मुझे आध है दो वर्ष पहले आपने हरिवंस राइजी के जन्म दिवस के अवसर को स्वच्छता के साथ जोड़ा था उनके काव्यात्मग परिचाय मिट्टी कातन मस्थी कामन छनभर जीवन मेरा परिचाय को आपने स्वच्छता को समर्पित किया था और आपने दिखा था स्वच्छतन स्वच्छ मन स्वच्छ भारत मेरा परिचाय महान कभी की महान पंक्तियों से देश को प्रेरिद करने के लिए मैं रदय से आपका आभार वेक्त करता हूं और आपने फिजिकली अपने आपको उसमें डुबोया है काम में लगे हैं और यही प्रेणा दे रहा है आपकी बात सही है मैं रदय से आपकी अभिनादन करता हूं टीवी के माद्यम से अलग-अलग कारक्यमों के माद्यम से स्वस्चता के प्रती जागरूपता पैदा करने में आपकी भूमी का बहुत प्रसंस नहीं है सौचालयों के प्रयोग को लेकर के कुछ जगरों में अभी भी कुछ ब्रह्म दिखने को मिलता है ऐसे लोगों को जागरत करने में आप एक महत्वपण भूमी का निभा रहे हैं अपने अभिनए के माद्यम से, अपने चहरे के माद्यम से, अपने आवाज के माद्यम से, आपने देश और दुनिया को जो दिया, आपने उसका उपयोग सामान ये जन के जीवन के परिवर्तन में लाने के लिए कर रहे हैं, ये प्रेणा का कार्या है, स्वच्छता ही नहीं, बलकि देश और समात से जुड़े दूसरे अभियानों में भी आपने आगे बढ़ चल करके काम किया है आपको मैं बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ